स्वाथ्या यह परमधाहा डॉक्टर बाबासाहिब आमबेडकर, ओपन उनिवर्सिटी नमस्कार मित्रो, डॉक्टर बाबा साहिब आम्बेडकर ओपन इन्युएसिटी मां, स्कूल औफ मेन, कॉमर्स एंड मेनेजमेंट मां, हुँ, खुश्बु जादव, असिस्टन प्रोफेसर मेनेजमेंट आपनू हर्दिक स्वागत तंता किये संचालान1ода, यूनीट 4 भर्ती औने पसंदगी विश्य विगत्वार चरचा करीशुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुverbs आजना समय मा भर्ती औने पसंगी नू किटलू महत्व छे। दरिक संस्था माटे भर्ती औने पसंगी ते मालखा गद रिते औने योग्य रिते थाई ते खुबज महत्व नू होई छे। सव प्रत्वम विद्यार्थी मित्रों आपने रूप रिखा जोई लेए। सव प्रत्वम आपने आमा प्रस्तावना, ते पची भर्ती, तेनू महत्व, व्याक्या, भर्ती ने असर करता परिबढ़ो, भर्ती नी प्रक्रिया, भर्ती नस्त्रोतो, पसंगी औने पसंगी नी व्यवस्थापननों बुखुबज महत्वानों भाग भजवे छे। व्यवस्थापननों बुखुबज महत्वानों भाग भजवे छे। व्यवस्थापननों बुखुबज महत्वानों भाग भजवे छे। विद्यात्यमित्रों हवे आपने अमुक मुद्दाची जनापरती आपने भरतीनों महत्वा समझाशे। तो ते आपने मुद्दाओ जोईए। ते भरती द्वारा मदत रूप थाई शके छे। ते टुंका गळानी रोजगारीनी संभावना घटाडवामा मदत करे छे। एटले के ज्यारे पन भरती करवामा आवे तो जे शोट्टम एमपलोयमेंट आपड़े कईये छे। ते खुबज मदद रूप थाई निवडे छे। अने ते अरश्दारोंने संस्थामा खाली जग्याओ माटे अरजी करवा प्रोच साहित पन करे छे। एटला माटे ज्यारे पन कोईपण कर्मचारी कोईपण अरजी जोवे छे तो ते प्रोच साहित थाई छे। अने तरत तश ते संस्थामा ते अरजी करवा माटे प्रोच साहित थाई छे। कोईपण अरश्दारने ओडखवा होई अने तेमने संस्थामा निमणुक करवा होई तो जे भरती छे ते खुबज मदद रूप साबित थाई छे। एटली जयारे पन कोईपण संस्थाने भरती करवी होई तो तेमने व्यवस्तिट्री ते अने सारी रीते प्रक्रिय आजे जे भरती नी तेने अनुसर्वी पडिए छे। त्यारवद अपणे जोईए कि भरती जे ठे ते अटकायक दर घटाडए छे अने सनस्थाना समग्र विकासमा परिणा में छे इटले के जे पण कर्मचार्यों छे ते संस्थाने छोडीने जत्ता होई ते भर्ती करवाती ते जे अटकायत दर छे ते घटे छे औने आनालीदे समग्र संस्थानों विकास थाई छे ते संस्थाना वर्त्मान औने भविश्य नी आवशक्ताओ नक्की करे छे औने ते मुझे भ्योगनाओ पन घड़ी आपे छे इतले के भर्ति इटला माटे महत्वनी छे के ज्यारे पन कोई पन संस्था मां वर्त्मां नुग्कю करना हो य gry morning तो त् selfish teenage जे पन आयो जय इतले के जे पन प्लानिंग करना हो य तिने के अश्रकार कारक ताई चे ते संभवित करमचार्यों नोकरी दाताओ साथे जोडे छे इतले कि जारे पन भरती करवामा आवे त्यारे जो рукरी दाताओ छे इतले कि जे रोजगार आपवाना चे ते नी साथे करमचार्यों जोडाई चे त्यार बद अपने तेनू बिजु महत्व जोईए ते योग्य उमेद्वारोंने पसंद करवाना सफर्तानों दर्वधार्वामा मदत करे छे एटले के जारे पन भरती करवामा आवे त्यारे ते संस्थाने हम्मेशा जे सारा कर्मचारियों होई ते भरती नीमदत्ती मड़ी रहे छे एटले के जे सफर्तानों दर्चे भरती करवानों ते हम्मेशा वधतो रहे छे अनि छेलले ते सारा कर्मचारियों साथे सारू कार्यस्थर्ण नुवातावाण उब्भू करे छे एले के ज्यारे पन भर्ती करवामा आवे त्यारे इंटर्यू लेवामा आवे छे अने जे रिते, जे क्वालिफिकेशन, एटले के जे लाइकाद जोईती होई, जे अनुभव जोईतो होई, ते ज कर्मचारियों ने ते संस्थामा निम्णुप करवामा आवे छे एटले के सारू कार्यस्थर्ण नुवातावरण संस्थामा उब्भू थाई शके छे विद्यार्थी मित्रो भरती जे छे ती कोईपण संस्थामा ज्यारे पर करवामा आवे त्यारे तेने अमुक परिबड़ो जी छे ते असर करता होई छे अने आ जे परिबड़ो छे ते बे रिते असर करे छे एक आंत्रिक रिते औने एक बाहिय रिते एटले के external factors अने internal factors ज्यारे बजारनी परिस्ती बदलाती होई त्यारे ते अच्यूक रिते संस्थाने असर करे छे तो अमुक परिबड़ो एवा छे कि जे आंत्रिक रिते असर करे छे औने अमुक परिबड़ो छे जे बाहिय रिते असर करे छे इतली के संस्थाने आ बन्ने परिबढों नू ध्यान राखू जरूरी छे, कारां कि ते संस्थाने नुक्षान कारक निवडी शक्ये छे भर्ती ने असर करता परिबढों ने आपने आन मीचे मुझब ना बे आंत्रिक परिबढों औने बाहिय परिबढों तेमा आपने विभाजन करी शक्के तो जी आंत्रिक परिबढों छे ते चार छे संस्थानु कद, भर्ती नीती, संस्थानी छबी औने नोकरी नी छबी अने बाहिय परिबडों मां वस्ती विशयक परिबडों, बेरोजगारीदर, श्रम बजार, श्रम काईदा अने कानूनी विचाना आटलानों समाविश्थाई छे तो हवे अपने सवप्रतम आंत्रिक परिबडों ना संस्थानु कद तेना विश्य समझीशू विधरते मित्रों, संस्थानु कद जेटलू मोटू हशे, तेटलीज भरती, योग्यरीते अने माठखागत रीते करवी जरूरी बनी रहे छे अने तेटला माठेज जे इंटर्यू प्रोसीजर जेने कैवाई द्रोजकार मुलाकात, ते खुबत सारी रीते अने विवस्तित रीते करवी जरूरी बनी रहे छे भरती नीती, बरती नीती जे छे, तेमा नीती, एटले के तमें कई नीती अपनाओ छो एटले के तमें डाइरेक रेक्रूट्मेंट करो छो, एटले के इंटर्नल रेक्रूट्मेंट करो छो के एक्स्टर्नल रेक्रूट्मेंट, एटले के तमें बाहियस्त्रो तो अपनाओ छो, के तमें आंतरिक्स्त्रो तो अपनाओ छे, ते भरती नीती मा नक्की करवामा संस्थानी छबी जो हकारात्मक हस्टे बजार मां तो जेपन कर्माचारियों छे ते खुबज पोजिटिव रहसे अने तेयों अर्जी करवा मांटे प्रोच साहित थाशे तेवेज रिते संस्थानी छबी नी जेम जे नौकरी नी छबी छे ते पन खुबज अगतियानी छे जो नौकरी नी छबी सारी हसे इटले के नौकरी मां जे तेमने अर्जी करवी छे तेमा सारू महेंताणू मलतू हसे तेनू जो बजार मां नाम सारू हसे तेनू कार्यस्थर आपने जे आ चाहरे परिबडों जोया ते आंत्रिक्रित असर करेचे एटले के ते इंटर्नल फेक्टर्स चे अने संस्थामा आंत्रिक्रित असर करेचे आत्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिक પरिबढ़ों छे ते केवी रित असर करें छे धारे के कोई पन कर्मचारी नी जो उमर्वधार असे के तेओ अमुक धर्म जे छे तेए अनुशर्त आसे शाक्षटानों दर जो वधार असे अथ्वा तो ओछो हशे तो आब द्धाज परिबढ़ों ते जेछे भरतीने असर बिजु छे बेरोजगारी नो दर, जो कोईपन जग्याए, कोईपन भोगोली क्विस्तार मा जो बेरोजगारी नो दर जेछे, ते खुबज उचो हशे, तो जे भरती करवी छे, ते खुबज सहलाईती थाई शक्षे, अने जो बेरोजगारी नो दर नीचो हशे, तो भरती कर अने जो मांग ओची हशे अने सामे पूर्वठ हो नहीं होई तो पन ते तकलिफ कर से एटले के सामे जेटली मांग छे तेनी सामे जो तेटलोज पूर्वठ हो हशे तो भरती करवी सहलाई थी थाई शक्षे पची चे श्रम काईदा श्रम काईदा एटले के आज जे काईदा छे एटले के जे सरकार द्वारा राज्य सरकार द्वारा अने केंद्र सरकार द्वारा नक्की करवामा आवे छे अने जेम जेम सरकार बदलाती रहे तेम तेम आज जे श्रम काईदा छे ते पन बदलाता रहे अने छेले चे कानूनी विच्चाणा, इटले कि आपने जानिये चे कि जारे कोईपन रिक्रूटमेंट, कोईपन भर्ती करवामा आवे, तो अमुक नौकरी माटे रिजर्वेशन होई छे, इटले कि SC, ST, OBCJV विविच जात्यों माटे अमुक रिजर्वेशन करवामा आवे अने आमापन जे रिते सरकार बदलाती रहे, ते रिते आना नियंसों पड़्लाता रहे छे विद्यार्थी मित्रों जो भर्ती प्रक्रिया असर कारक्रीते कोई पर संस्थाने करवी होई तो अमुक तेनी पद्धतियों छे जे संस्थाने अनुसर्वी परसे तो ते अचुक सफर ता मेड़ाउशे सफर भर्ती नी पांच पद्धतियों छे पहली भर्ती आयोजन, बीजी, वियूरचन, विकास, त्रीजू छे, शोध, चोथू, परक, अने पांच मों, मुल्यांकन, अने नियंत्रण तो सवप्रतम आपने भर्ती आयोजन, जोई है, कोईपण संस्था ने जो भर्ती आयोजन करूँ हसे, एटले कि तैने प्लानिंग करूँ हसे, तो तैने अमुक मुद्दा छे, जे ध्यान मा राखवा पडशे, जेम के, खाली जग्यानी संख्या, एटले संस्था मां हाल, पने जोओ परशे, कि ते जग्या माटे नौकरी ने विशेष्टता शूँ हसे, नौकरी माटे कई आवेश्यक, अनुबव जोईशे, लाइकाद जोईशे, औने काउशल य जोईशे, एटले कि स्कील्स जोईशे, ते तैने लखवी पड़े छे, उमिद्वारों नी भरती नी व्यू रचना, आने recruitment strategy तरी के ओड़कवामा आवेशे, इतले कोई पर संस्था आसे, तेमने जो भरती नी व्यू रचना, अथवा तो व्यू रचना विकास करणों हसे, तो तेमने एक strategy इतले के एक निति बनावी पड़ेशे, तो आ निती बनावा माटे पण, अ आंत्रिक रीते, तेज रीते भर्ती स्त्रोतों एले के भाय स्त्रोतों के आंत्रिक स्त्रोतों, internal sources as well as external sources, ते पची कईो भॉगोलिक विस्तार छे, इटले के कया विस्तार माँ तमे भर्ती करवा मांगोचो, ते पन खुबज असर करे छे। ज्यारे पन आ वियू रचनानों विकास करवो होई, त्यारे आ प्रक्रिया खुबज लांबी छे, अने तेना माटेश तेने व्यवस्तित रिते बनावी जरूरी छे. त्रीजु पगत्यु चे शोध, शोध एटले के शोधू, कर्मचारियोंने सोधवा, शोध ए भरतीनी प्रक्रिया खे, जेमा भरतीनी व्यू रचना करवामा आवे छे, एले कि जारे पहलू पगत्यु पते, बीजु पगत्यु पते, पछी शोधू नी शरूवाद थाई छे एटले के कर्मचारियोंने संस्था माटे सारी रिते शोधवा, अने तेओ नौकरी माँ छेक सुती जोडाई, अने काम सारी रिते करे, ते पन जोवूं। उखे टो तेनी पछी भरती जायरात बार पढ़वा मां आवे छे, अने बीजु छे वेचान, वेचान एटले के संस्था नी भरती नी जाहरात माटे तेओो मीडिया पसंद करें छे, एटले के तेननी जाहरात करवी छे, तेना माटे तेओ कईू माध्यम पसंद कर से, इटले के ओड़क करवी कर्मचार्योंनी सारी रिते अने उंडाग पूर्वक तेमने तपासवा भरती योजनानी महत्वनी प्रक्रिया आ खाली जग्याओ ओडखवी ते छे अने मानव संसादन विवभाग मा ज्यारे पण खाली जग्याओनी जरूर पड़े तो तरत तज त ट्यारे त्यानी मांगणी, ते विवभाग मांथी शरूह थाती हुई छे? तो ज्यारे पण कोईपण विवभाग मा, आ खाली जग्याओनी मांगणी शरूह थाई, त्यारे अमुक महत्वना मुददा छे, जेना पर ध्यान आपफवु जरूरी छे. जेम के स्तीती संख्या इटली के हाली संख्या शूंचे अनेय खाली पड़ील जग्या कीटली छे केले के कांग करी रह्या छें टेना सीवाई कीटला कर्मच्यारीयोंनी संस्थामाँ जरूर Tonnesia बीजु खाली जग्याओ भर्वी तो आज इतली खाली जग्याओ नी जरूर छे संस्था मा तिटला कर्मचार्यों नीमनुक करवी त्रीजु छे फरजो औने जवाबदार्यों इतली के responsibility तो एमने responsibility शुमाशे ते नक्की करवू औने छिल्ले तेमने किटलो अनुभव छे औन तेमनी लाइकात ते तपास्वा पांचम तबगक चे मुल्यांकन औने नियंत्रण कोई पन संस्था ज्यारे पन भरती करशे तो तेना माटे ते विशाड रकमनों खर्च करती होई छे एटला माटे ए जोमू जरूरी छे के जिटलो पन भरती माटे खर्च कर्मा माँ आवे अने तेटला माटे ज आग प्रक्रिया खुबच खर्चाड होवाती संस्थाने तेना पर ध्यान आपफू जरूरी छे के केटलो खर्चों थाई जे औने केटलो खर्च माँ तेवो बच्याव करी शके छे आमा आपने अमुक उधारन द्वारा समझी शकीशू के कया खर्चा होई छे जेना पर मुल्यांकन औने नियंत्रन करवू जरूरी छे जेम के भरतीकारों नो पगार छे, जायराद खर्च छे, एजनसी फी छे, नोकरी सपस्टी करण, नोकरी नो वर्ण अने छेले इंटर्यू लेवा माटे जे मैनेजमेंट अने एक्सपर्स द्वारा, जे पन खर्चवामा आवेलो समय छे, ते पन नक्की करवू पड़े छे विद्यार्थी मित्रों आपने भरती ना प्रकार जोया, के कई रिते आपने भरती करवी जोईए, अने तेनी पद्धतियों जोई, तो हवे आपने भरती ना स्त्रोच जोईशू, तो भरती ना जे स्त्रोच छे, ते व्यापक रिते, बेश्रिणियों मा वें चायला छे, एक आंतरिक स्त्रोतो और एक बहियस्त्रोतो तो जी आंतरिक स्त्रोतो चे तेमां बढ़ती परिवहन, भुद्पूर्व कर्मचारी, पहला ना अरचदारो और अने कर्मचारी रेफरर्स नों समाविश थouse जारे बहियस्त्रोतो मां सीधी भर्ती, रोजगार वीनी मैं एटले के एंप्लोईमेंट एक्स्चेंज, रोजगार एजनसी एटले के एंप्लोईमेंट एजनसी जहायरातों, केंपस भर्ती औने व्यावसाइक संगठनों नो समाविश थाई छे तो हवे आपने आंत्रिक स्त्रोतों विशे पहला समझीशू, तेमा प्रतम चे बढ़ती, बढ़ती एटले के प्रमोशन, जहारे पन बढ़ती करवामा आवे त्यारे कर्मचारी ने नीची स्थीती ती वधू जवाबदार्यों एटले के रिस्मोल्सबिलिटीज आपफ़ाम मा आवे छे, सारू महें तानू एटले के तेनो पगारपण वदे छे, तेने सुवी धाव सारी आपफ़ामा आवे छे, अन्ने तेने उच्छ स्थडे नू स्थानान तरण करवामा आवे छे, यले के प्रमोशन छे ते एक पॉजिटिव एक्टिविटी छे कर्मचारी माट बीजू छे, परिवहन, एटले के स्थानान तरण, स्थानान तरण माँ विद्यार्थी मित्रो, क्रॉम औने जी जवाबदारी छे, तेमा कोई पड़ जातनों फेरफार्थ हतो नथी, परन्तु तेमने कामना एक स्थडे ती, बीजा स्थडे तेमने मुकवामा आवे छे 10 जू छे, भूतपूर्व कर्मचारी, आज जी नाम छे, तेर ज तेनों और्थ छे, एटलेके जे कर्मचारी पहला संस्था साथे जोडाई चुक्या छे, काम करी चुक्या छे, तेमने जारे पन संस्थामा काम पड़े, जरूर पड़े, तेमने पाच्छा बुला वामा अने जवाबदारी आ बनने थी तेओ वाकेफ होई छे, कि संस्था मा आया पची तेमने कई जवाबदार्यों निभावानी होई छे, अने काम कई रिते करवानों होई छे, बीजू छे तालीम अने विकास पर ओचो खर्च, एटले कि तेओने ट्रेनिंग अने डेवलपमेंट तेना माटे तेमना पर फरी थी, पैसा खर्चवानी जरूर परती न थी, कारें के तेओ काम थी वाकेफ होई छे, अने त्रीजू छे समयी नो बचाओ, एटले के संस्था माटे समयी पन बचे छे, कारें के जे कर्मचार्यों छे, ते वातावरणने, एटले के स्थड़ना अने काम कई रिते करवाण होची, तेनी पद्धती ने पन खुबस सारी रिते जानता होई छे, चोथुचे आंत्रिक जायरात, एटले के नौकरी पोस्टिंग, आजी आंत्रिक जायरात छे, एटले के जे संस्था माँ जहरे पन जग्या खाली पड़े, तेनी जाहरात करव तेमने पन तेलोको कई शके चे के आज जग्यानी जरूर छे औने तेओ काम करवा माटे पछियामा जोडाई छे भरतीना आंत्रिक्स्तोतों मां पांच मों मुद्दों छे पहला ना अरसदारों एटले के जे अरसदारों पहला काम करी चुक्या चे संस्था साथे जुडाई चुक्या चे अने तेमनों जे डेटाबेस चे एटले के तेमनी जे माहिती चे ते संस्था पास से पहले थी चे तो संस्था ने आज जे अरसदारों चे तेमने संस्था मा जुडाव माटे तेलोक पर करी ने संस्था साथे जोड़ावा मटे बोलाई शके छे अने आवा कर्मचारियोंनों हमेशा संस्थाने हकारात्मकच प्रतिभाव मडशे अने आजे रस्तों छे एटे सस्तो अने सरड़ पण छे छट्टू जे कर्मचारी रेफरल्स इटले के जे कर्मचारियोंना संदरब द्वारा नवा संसादनी भर्ति करवानी प्रक्रिया छे ते संस्थामा हाल काम करी रहा छे इटला माटे आ जे छे अरजदारों तेमना माटे पण ओछो घर्च थतो होई छे साथे साथे तेलोको उपोताना मित्रों तता समंधियों ने आ अरजी माटे नोंधावी शके छे अने जे रिते पहलाना अरचदारों मा आपणने फाइदों मडे छे तेज रिते आमा पण समवई नी बच्चत थाई छे विद्यार्थी मित्रों आपणे आंत्रिक स्त्रोतों भण्या हवे आपणे 22 विशे समझूती मेडवीशू तो 22 विशे सव प्रथम चे सीधी भरती एटले के डायरेक्ट रिक्रूट्मेंट ज्यारे पण सीधी भरती करवामा आवे त्यारे तेनों अर्थ ए थाई छे कि नोटिस बोड पर जिटली पण खाली जग्या छे औने तेनू पद कईू छे तेनी माहीती मुखवामा आवे छे अने आ जे सोर्सिंग नी प्रक्रिया छे तेने फेक्टरी गेट रिक्रूट्मेंट तरीके पण ओडखवामा आवे छे बीजु छे रोजगार विनी मैं एटले के एंप्लोईमेंट एक्सचेंज एक सरकारी एटले के गववर्मेंट एंटीटी छे त्या जिटला पर रोजगार होई तेमने पोतानी माहीती त्या जमा करावानी होई छे अने त्यारे पर तेमने अनुसरती अने जिटली पर तेमने लाइका थशे जिटलो तेमनो अनुबव हशे त्यारे तेमने संस्थाने तेमने जरूर हशे त्यारे तेमने संपरकरी ने तेमने बोलावामा आवशे त्रीजुचे रोजगार संस्था एटले के एंप्लमेंट इंस्ट्यूशन रोजगार संस्थाओ खानगी जाहेर अत्वा सरकार जिवा विविच्छेत्रों द्वारा चलावामा आवदी होई छे अन्ने तेमा जे पन रोजगारों छे ते कातो कु कुषड होई शके कातो अर्थ कुषड होई शके पड़ जे संस्थाने जेवा कर्माचारियों नी जरूर होई ते प्रमाणे तेमने त्या मुकवामा आवे छे चोथुचे जाहेर आतो एटले के एडवर्टाइसमेंट आज जे जाहेर खबर छे ते खुबज पाड़ू स्त्रोच छे अने खुबज अगत्यानों पण छे कारान के विद्यार्थी मित्रों क्यारे पण कोई पण संस्थाने जो जाहेराद करवी हशे तो ते अमुक मीडिया पसंद करे छे जेमके टीवी छे रेडियो छे न्यूस पेपर छे तो तेना आ मीडिया इवा जेना द्वारा कर्मचारियो एटले कि जी अरजदारों छे तेमने तरत्तज माहीती तेनी मड़े छे अने तेवो अरजी करवा प्रोस्साहित थाई छे एटले कि आज ए खाली जग्या हो छे ते विविद्प्रिंट अने इलेक्ट्रोंिक मेडिया द्वारा चोकस काम, वर् बद छे, केटली खाली जग्या छे, तेमा नौकरीनू वर्णन करवामा आवे छे, नौकरीनू स्पस्टी करण पन करवामा आवे छे, एटले के अनुभव केटलो जोईशे, लाइकाद केटली जोईशे, ते अंदर लखवामा आवे छे पांच मुझे व्यावसाइक संगठनों व्यावसाइक संगठनों इटले के आमा कर्मचारी, तक्निकी कर्मचारी औने संचालक के कर्मचारों नी भरती मां संस्थाने मदद रूप थाई छे जे संगठनों औने नोकरी शोधकों वच्छे एक पूल तरीके कारिया करे छे अमा जे संगठनों छे ते जमने नोकरी नी जरूर छे तेमने औने जे संस्थाने अरस्दारों नी जरूर छे ते बन्ने ने मड़ावानू कारिया करे छे पांच मुझ छट्टो चे केंपस बर्ती केंपस बर्ती एटले केंपस रिक्रूटमेंट तरीकें तैने उडखवामा आवे छे एटले के जिटला कॉलेजिस के युनिवर्सिटीज होई अने शैक्षणिकावी संस्थाओ होई ते ओ विध्यार्तीनी भर्ती माटे टेकनिकल औने मैनेजमेंट औने व्यावसाइक संस्थाओ साथे काम करवा माटे जोडिये आपे छे विद्यार्तिमित्रों आपने भर्ती विश्ते समझूती मेडवी हवे आपने पसंगी शूँँछे औने पसंगीनों महत्व शूँँछे ती आपने चोई शूँँँँग जेटलू भर्तीनों महत्व चे तेटलू ज पसंद्गीनों संस्थामा महत्व होई छे भर्ती ये पहला करवामा आवे छे अने तेना पछी नू पगत्यू चे पसंदगी करवी इटले के जमके जारे भर्ती करवामा आवे त्यारे 15 कर्मचार्यों ने बोलावामा आवे अने पछी तेमा थी 3 जन नी पसंदगी करवामा आवे इटले आपने भरती औने पसंगी ते बनेवाचे नो तफावत समझया अवे पसंगी शूँचे तेनो आपने अर्थ समझी है पसंगी नो उद्देश, सवती योग्य उमेदवार पसंद करवानों छे जे संस्तामा खाली नोकरीनी स्थिती माटे योग्या छे इटले के धारके 15 जणानी जरूर छे तो तेमाथी 55 जणने पसंद करवामा आवे तो तेने पसंदगी करी क्यावाई पसंदगी उमेदवारों नी मुलाकात लेवानी औने तेमना गुणों नो मुल्यांकन करवानी प्रक्रिया छे ज्यारे पण खाली पद माटे उमेद्वारनी पसंद की करवामा आवे तो ते व्यक्ती नी उंडार पूर्वक तपास करवामा आवे छे त्यानी ओड़क करवामा आवे छे औने पछी तेने पसंद करवामा आवे छे आनुकारण एज छे के ते व्यक्ती संस्थाना जे हेतुओ छे तेने पहुंची शक्ये छे इटला मटे ते संस्थाने पन फाइदारूप निवडे छे पसंद की प्रक्रियाई वधू उमेद्वारोंनी अर्जियोंने फिल्टर करवानी प्रक्रियाँ छे जेमके 15 मानोंसो ने भरती मां बुलावामा आवे औने 5 मानोंसो ने पसंद करवामा आवे तो तेने फिल्टर कर यू कैफाई औने आमा आ प्रक्रियाँ मा अ योग्य औने अ प्रस्तुत उमेद्वारोंने दूर करवामा आवे छे जहें के गणा बदा अरेसदारों तेमा अर्जी करशे, कोई पन पद माटे, तो तेमा अमुक अरेसदारों एवा आसे, के जहें नो अनुबव ओचो परशे, लाइका तोची परशे, के अमुक स्कील्स एम नामा नहीं होई, तो तेवी अर्जीयोंने रिजेक्ट करवामा आथी कोई पर पसंद्गी करवी होई, तो नोकरी दाताने तेना माटे समय, तालीम औने अभी मुकता माटे खुबज खर्च करवो परतो होई छे, आटला माटे जो व्यवस्तित रिते, योग्य रिते पसंद्गी करवामा न आवे, तो संस्थाने खुबज मोटू आविश थाई छे, जेमके सवथी पहला इंटर्वू लेवामा आवे छे, पछी संदर्भ चकासनी एटले के रेफरंस चेक करवामा आवे छे, त्यार बाद तबी भी परिक्षा एटले के medical examination लेवामा आवे छे, औने छेले अंतीम पसंद्गी एटले के final selection थाई छे, सवथ एवी प्रक्रिया छे, जेमा दरेक उम्मेद्वार ने वद्वू सारी रिते जानवा औने ओडखवामा आवे छे, औने तेना लिदे संस्था दे व्यक्ती ना आंत्रिक गुणों शोती काडे छे, औने तेमने अंदा जावे छे, कि आ व्यक्ती भविश्यमा अमारे संस्थ ने अद्हेता मांटे योग्य हसे के नही अज़ए, वगेरेनी तपास करवामा आवे छे, औने जो तेमने योग्य लागे, तो तेंगे तेमने फो संस्था मांटे तेंदे जोड आवानू कहे छे, त्री जुल चे तडबी पी परीख्षा, एटले के के मेडिकल एग्जामीनेशन आजे मित्रों अपणे जोईये छे कि कोई पंचता हो युए कार्माचारीने पसंत करीले wyदाद के बाद करी परिक्सा माँ भाई खात्री करवां मां आवे छे कि ते व्यक्ती आ संस्था मां टे सक्षम छे के नहीं और भविष्यमां परते संस्था सासे जुडाई ने सारी रिते काम आपी शक्षे के नहीं आपीशके अने छेलू पगत्यू जे अंतीम पसंगी, एटले के फाइनल सिलेक्षन, अंतीम पसंगी है अंतीम प्रक्रिया छे, जे दर्शावे छे के उमेद्वार उप्परना तमाम पगला माथी धर्रेक प्रक्रिया माथी सफर रिते पसार थायेल छे, अने ज्यारे ते बध्धाच प भसार थावू जरूरी छे आँ विण-विन सिजुएशन चे कर्मचारी माटे पने संस्था माटे पने तो विद्यार्थिमित्रों आज रिते जीवन माँ आगण सत्त वत्ता रहो औने प्रगती करता रहो तेवी मारी सुभेच छा अने हवे आपने पछीन लेक्चर माँ मोट पार्या मंता पहाँ